आप किसी से मिले भी नहीं है, फिर भी उनसे connect कर पाना, उनसे प्यार कर पाना, इसका best example फैलान ये 2001 की Korean romantic movie है एक gangster को पता चलता है कि उसकी wife मर चुकी है, पर इस wife से वो कभी भी नहीं मिला है इस movie की ये storyline है, और आज मैं आपको ये explain करने वालो हूँ, तो चलिए शुरू करते हैं Movie start होती है, और हमें airport दिखाया कहा है, इस airport पर Sicilia land होती है, ये जो देश होता है, ये Korea होता है Sicilia actually China से होती है, और यहाँ अपने relatives को मिलने आई हुए होती है Next scene में हमें और एक नया main character introduce होता है, इसका नाम हम John रखेंगे John एक gaming parlor पर होता है, जहाँ आप जूआ भी खिल सकते है वहाँ पर एक machine के सामने, वो सो गया होता है उसे एक लड़का उठाता है, उस दोरो बहुत ही चीट जाता है वो से पुछता है कि क्या तुम मुझे जानते हो उसे डराता धमकाता है, और फिर gaming parlor का जो owner होता है, उसके पास चला जाता है उसे भी वो coin के लिए धमकाता है John जो होता है, अभी अभी जेल जाकर वापस आया होता है John एक छोटा सा गैंगसेट होता है, और एक गैंग के लिए वो बहुत सारों से काम करता है बोस के ओफिस के बाहर वो खड़ा होता है अपने बोस के लिए उसने एक टोस्टर भी गिफ्ट लाय होता है उसका बोस उसे कहता है कि क्या तुम पागल हो, अभी अभी तुम जेल से आयो और डारेक्ली मेरे पास आगए इससे वो ट्रवल में आ सकता है, इसलिए वो ये बोल रहा होता है John का बोस उसे मारता है और दभा होने के लिए बोलता है John का सीटी में DVDs बेचने का एक दुकान होता है इसी शौप में वो बच्चों के बॉन टेप्स भी पेचता था इसी वज़े से वो अरेस्ट हो चुका था और इसी वज़े से वो जेल गया था जब यह वापस आता है तब देखता है कि यह दुकान कोई वाल चरा रहा है जिस लड़की को John है दुकान समालने के लिए छोड़ कर गया था यह उसके साथ intimate हो चुका है जो यह समाल रहा होता है इसको John पहचान लेता है यह उसके गैन का member होता है John उससे पुछता है कि तुम यहा क्या कर रहे हो वो लड़का बोलता है कि आज से यह मैनेज कर रहा हूँ John उसे गाले देने लग जाता है वो भी उससे गाले देता है फिर वो लड़का explain करने के लिए कहता है जो बोस है उसने अभी मुझे मैनेज करने के लिए यह दिया है John उसे धमकी दे कर जाता है अब मैं बोस के पास जाने वाला हूँ अगर उसने मुझे अलग कुछ कहा तो मैं तुम तुम मार दूँगा John फिर नमें दिखता है कि वो अपने friend के साथ आता है उसके साथ ही वो रहता है वो अपने friend को लात मारता है और beer लाने के लिए बोलता है का friend उसे ये beer दे नहीं रहा होता तो उसे जकर लेता है उसका friend फिर उसे कहता है कि freeze में वो है तुम जा कर ले सकते हो जिस तरह से friends होते है एक दूसरे को मार मरोड कर कुछ भी चीज़े मांग लेते है इस तरह से इन दोनों की friendship होती है next in में हमें John का boss दिखाए गया है वो एक club में होता है और वहां की जो prostitute होती है उसको बहुत ही डाट रहा होता है उसे कहता है कि तुम जो पैसे लाती थी वो बहुत ही कम हो चुके है उसे पता होता है कि ये गड़वर्ड कर रही है वो उसे धमकी देता है और अलग प्लेस पर जाकर पैसे कमाने के लिए बोलता है इस लड़की के जो इंचाज होते है जिनको इसने पैसे देने चाहिए थे उनको भी डाटता है इन्हें मारता है और कहता है कि हम ऐसे चीजों को sleep नहीं होने दे सकते वो कहता है कि हम ऐसे चीजों को अगर lose होने देंगे तो यह empire हम खो देंगे यह बहुत ही strict होता है और बहुत ही जालिम होता है उसके boss से मिलने फिर John रात में आता है जान को उसका boss as a bouncer क्लब में job देने वाला था उसके friend ने उसे कहा था कि bouncer से अच्छा तो तुम waiter बन जाओ तो यही बात करने के लिए वो अपने boss के पास आया है यह boss से जब वो बात करता है तो boss इसके लिए मना करतेता है भाय जान इसके लिए कुछ कर भी नहीं सकता रात में जान और उसका friend डिनर कर रहे होते और discuss कर रहे होते कौन से boxing champion अच्छा है यह डिनर करते वक्त उठ जाते है और एक दूसरे के साथ boxing करने लग जाते है जान दुसरे दिन गैंकी कुछ रड़कों से मिलता है वो brag करने के लिए कहता है कि अगर तुमसे कुछ काम होना पाए तो मुझे बदा देना मैं कर दूंगा जान जो होता है बहुत सालों से गैंकी साथ होता है तो उनका senior होता है वो फिर उसे कहते भी है कि एक काम है जो तुम कर सकते हो वो फिर उसे एक noodle shop पर लेकर आते है वहाँ की जो एक old lady होती है वो गैंक को हमेशा सर्व करती है बहुत सालों से गैंकी member यहाँ आते है और खाना वेगरा खा कर चले जाते है जॉन भी यहाँ आता रहता है और इस बार इसने जो लोन लिया था वो पे नहीं कर पा रही इसी वएज जैसे उसे डराना धमकाना है जॉन यह ट्राय करता है पर बोलती है कि मैंने तुम्हें कितने बार खिला है वोसे वो ऐसी जटक देती है जॉन भी जादा कुछ करने पाता क्योंकि वो उसकी परती सिंपधिक होता है फिर गैंग का एक नया लड़का उठता है और उस लेड़ी को साइन में फेक देता है जॉन उसे रोगने के कोशिश करता है जॉन को भी मारता है फिर ये सब उस ओल लेड़ी को धमगे देते है कि हम तुमारा पूरा दुकान जला देंगे और केरोसिन बें डालने लग जाते है फिर ये ओल लेड़ी कहती ही कि मैं कुछ भी करूँगी तुमारा लोन में पेई कर दूँगी जब बहार आते है तो गैंका लड़का जॉन को कहता है ये तुम हमारे सिनेर हो पर हम तुमें सिनेर कैसे बुला सकते है तुम उस ओल लेड़ी को भी हैंडल नहीं कर पाए तुम सौप्ट हो चुके हो और इस काम के लिए तुम नहीं बने हो ये कहकर वो जा रहा होता है तभी जॉन को बहुत ही खुस्ता आ जाता है वो एक ब्रिटल पत्थर लेता है और उसके सर में डाल देता है इन सब का अब जगड़ा हो जाता है जॉन सिनेर है और ये सब जुनियर थे फिर भी इन में फाइट हो चुकी है तो एक प्रॉल्म हो जाता है अब बोस ने इन सब को बुला आता है जो भी सभी लड़क Bye लेड़कों दे इन सब को उनका बोस बहुत ही मारता है जॉन को भी जाने के लिए बोलता है पर जॉन वहाँ से जा नहीं रहा होता उसका बॉस उसे कहता है कि इन लड़कों के साथ तुम्हारा जगर नहीं होना चाहिए था जॉन कहता है कि उस ओर लेडी को पर वो उसे बोलने ने देता जॉन का बॉस उसे कहता है कि तुम पास में क्यों अटके पड़े हो तुम जिस तरह से भीएव कर रहे हो वैसे अगर में करता, तो में अपने आप को मार टालता जौन सुनने रहा होता, तो जौन को भी बहुत मारता है जौन को मार कर, फिर वो उसके बारे में ही नेकर आता है उसे कहता है कि हम दोनों ने गैंग एक साथी जॉइन की थी पर मैं कहा का कहा पोच गया जो कट्स इस काम के लिए लगते है वो तुम में नहीं है तुमारा हार्ड बहुत ही सॉफ्ट है उसे बहुत सारी दारू वो यहाँ पिला रहा होता है इस बार में फिर जॉण का बॉस नोटिस करता है कि एक दूसरी गैंग का लड़का यहाँ आ चुका है यहाँ जो गैंग्स होती है उनकी टेरोडोरी फिक्स्ट होती है एक दूसरे की टेरोडोरी में नहीं आ सकते फिर वो उस लड़के पर ठीट जाता है उसे बाहर निकल लेता है ये दूसरे गैंग की मेंबर को वो बहुत ही मारता है जॉन भी बाहर निकलता है ये दूसरे गैंग का मेंबर अब जॉन के बॉस को ही मार रहा होता है तो जॉन उसको बहुत मारता है ये दोनों मिलकर उसे जान से मार देते हैं दूसरे दिन जॉन का बॉस उसे अपने ओफिस में बुलाता है उसे कहता है जिस आत्मी को हमने मार देया था उसे पुलिस जुन रहे है पुलिस का जो शक होता है ये बॉस पर ही होता है ये बॉस फिर जोहन से फेवर मांगता है वो कहता है कि मेरे जगे पर अगर तुम जेल में चले गए तो बहुत ही अच्छा होगा बहुत सारे पैसे वो इसके लिए उसे देने वाला होता है उसे कहता है कि तुम्हें हमेशा एक बोट खरीदनी थी तुम्हें अपने गाव जाना था मैं तुम्हारे लिए ये बाई करके दे सकता हूँ मैं तुम्हें बहुत सारी हेल्प कर सकता हूँ अगर मैं इस उमर में जेल में चला गया तो मैं जो बॉस हो ये सब मुझसे छीन लिया जाएगा मेरा करियर दबा हो जाएगा मैं होने नहीं दे सकता वो उसे कहता है कि तुम मेरे फ्रेंड हो प्लीज मेरे लिए इतना तो करो जॉन फिर उसे कहता है कि मुझे सोचने के लिए जरब वक्त चाहिए फिर वह वहाँ से चला जाता है जब रात होती है तो जौन अपने फ्रेंज के साथ तारू पी रहा होता है जब उसे बहुत सारी चड़ जाती है तो वो अपने गाउ के बारे में कहने लग जाता है वो कहता है कि यह जो बेदर है इस वे बहुत सारी फिशिंग चलती है उसे fishing करना बहुत ही अच्छा लगता है वो कहता है कि जब मैं अपने गाव जाऊंगा तो मैं भी एक boat buy करूंगा वो भी बहुत सारी fishing करने वाला होता है और अपने गाव में एक शांत life जीने वाला होता है उसका friend उसका believe नहीं करता वो कहता है कि उठ तुमारे पास इतने पैसे लिए है कि तुम board buy कर सको John फिर चीर जाता है क्योंकि यह सच होता है वो फिर बाहर आता है और अपने बॉस को कॉल करता है उसे कहता है क्या सच्छ में तुम मुझे पैसे देने वाले हो उसका boss उसे हम कहता है फिर जॉन केता है कि पहले पैसे मेरे आकोड में डाल दो उसके बाद मैं इस काम के लिए रेडी हो जाओंगा जब नेक्स दिन आता है तो जॉन अपने घर पर होता है और पुलिस दरवाजा खटकटा थी है उसे लगता है कि पुलिस उसे ले जाने के लिए आई है और पुलिस उसे कहती है कि तुम्हारे वाइफ मर चुकी है ये सिन यही कतम हो जाता है और नेक्सिन में हमें फिर से सिसिलिया दिखाई गई है सिसलिया अब कोरिया में अपने रिलेट्वस से मिलने के लिए आ रहे होती है वो टैक्से से उतरती है और जो पता होता है वहाँ जाती है वहाँ एक दुसरी ही लेडी होती है वो से कहते है कि तुमारे जो रिलेट्वस है वो कबके यहाँ से चले गए है वो United States में Canada में रह रहे होते है Sicilia जो होती है उसके family मर चुकी होती है China में उसका कोई नहीं बाकी रहता इसलिए वो Korea आई होती है पर अब उसके relatives भी Korea में नहीं है तो यह बहुत ही बड़ी problem है जब वो वहाँ से बाहर निकलती है तो एक building पर hope लिखा होता है विशा cancel हो सकता है तो यहाँ नहीं रह सकती यह बड़ी problem हो जाती है तो वो कहती है कि कुछ तो वह होगा जो मैं यहाँ रह सकती हूँ यह lady फिर उससे कहती है वो इससे सला देती है कि अगर उसने local Korean के साथ शादी कर ली तो यह इससे बढ़ सकती है वो यहाँ रह सकती है next year में John और उसका friend दिखता है John बैसो के लिए सीसीलया से שादी करने वाला होता है उसने वेपर साइन कर दी होती है और वो John तो दे देता है सीसीलया office में होती है और John बाहर होता है John का friend उससे कहता है कि एक बार उससे देखतो लो उसे देखता है पर इसमें जादा वो थोट नहीं देता जॉन शादी के लिए आया है इसलिए उसने स्कार पहना होता है जॉन का अंदर जाने के लिए कुछ भी काम नहीं रहता तो उसका फ्रेंड उसे कहता है ये क्या स्कार पहन कर रखा है जॉन को अजब लगता है तो उसका स्काव निकालकर अपने फ्रेंड को दे देता है वो कहता है कि सिसिलिया को ये दे तो जॉन को इस शादी के बदले बहुत सारे पैसे सिसिलिया ने दिये होते है जॉन का फ्रेंड फिराता है और वो स्क्राप सिसिलिया को दे देता है अब हैं पता है कि जॉन की वाइफ सिसिलिया थी और वो मर चुकी है सिसिलिया जिस टाउन में रहे रही थी वहाँ जाकर अब जॉन को सब पेपर वर्क वेगरा सब साइन करना पड़ेगा ये सब काम उसे करने पड़ेंगे और इसमें टाइम होगा तो इसलिए वो उसके बॉस पर पास आया हुआ होता है उसका बॉस उसे कहता है कि जा कराओ पर जब तुम वापस आओगे तब तुम्हें जेल में जाना है वो उसे थोड़े से पैसे भी दे देता है जब जॉन ऑफिस से निकलता है तो जॉन के जुनियर्स होते है उन्हें बाव करने के लिए जॉन का बॉस कहता है जॉन का ब्रिस्पेक्ट मिलने लग जाती है जॉन अपने फ्रेंड्स के साथ सिसिलिया के गाउ जा रहा होता है सिसिलिया के बिर्ट डेड्ड उसका सोशल सिक्रेटी नमबर उसके सब जो डिटेल से वो सब रट रहा होता है पुलिस ने अगर उसे कुछ क्वेशन पुचे तो यह सब लगना चाहिए इसलिए यह सब वो कर रहे होते है जॉन का फ्रेंड सिसिलिया के फोटो उसे दिखाता है वो कहता है कि पुलिस ने अगर तुमें बुचा तुमें आइडेंटिफाइ करना आना चाहिए जॉन जब सिसिलिया के फोटो देखता है उसे बहुत ही दूख होता है वो कहता है कि ये बहुत ही beautiful है इसके साथ ये कैसे हो सकता है इसकी age बहुत ही कम होती है इसने life का experience ने लिया है इसलिए इसे बहुत ही अब बुरा लग रहा होता है फिर से हमें सिसिलिया दिखाई गई है हमें पता है कि सिसिलिया ने जॉन को बहुत सारे पैसे दिये है पर यह जो पैसे थे जॉन के फ्रेंड से उसने लेंड किये थे जॉन के फ्रेंड के कनेक्शन्स होते है तो एक बॉस से उसने पैसे लिये होते है और सिसिलिया उस बॉस के नीचे काम करने वाली होती है जॉन का प्रेवक उसके हाथ में खून भी लग जाता है इससे बॉस ड़ा जाता है इसे जो बिमारी है दूसरों को भी हो सकती है इससे बहुत ही ड़ा जाता है और यह काम अब उसे वह नहीं करने देनेवाला होता है फिर जान का फ्रेंड और उसका बॉस यह उसे एक लॉंडर में सकता है यह ओल लेड़ी नाराज होती है कि यह काम कुछ भी नहीं कर सकेगी फिर भी उसे accept कर लेती है एक छोटा सा रूम होता है जो उसे सोने के लिए वो दे देती है इस रूम में वो आती है पानी का नल स्टार्ट करती है इस पानी के नल से बहुत गंदा बानी आता है इस के पास अफ फैमिली भी नहीं है और उसे बहुत अकेला मैसुस होता है दूसरे दिन से लिए बहुत सारे कपड़े दुती है और जब यह ओल लेड़ी देखती है तो हैरान हो जाती है वो हमेस्ट होती है कि इतनी सी लड़की इतने सारे कपड़े कैसे दो सकती है फिर यह ओ जॉन के लिए एक लेटर लिखा होता है जो जॉन को अब मिल जाता है उसमें लिखा होता है कि थैंक्यू मुझसे शादी करने के लिए मैं आपकी बहुत ये शुक्र गुजारू अगर आप मुझसे शादी नहीं करते तो मैं कूरिया में नहीं रह पाती इतने अच्छे लोग जॉन को लेकर जाता है ये सब लंच कर रहे होते है तो सिसिलिया का बोस कहता है वो मुझे बहुत सारे पैसे ओग करती थी और वो मर गई वो उसे गालिया दे रहा होता है रात में जब जॉन सो रहा होता है तो सिसिलिया का लेटर फिर से बढ़ता है वो कहता है कि इसकी वो इल्ली के लिए यहां रह सकती है इसी वज़े से उसके marriage papers वेगरा वो देखती है ओल लेडी उसे cover करती है और वहाँ से पुलिस को जल्दी से भगा देती है सिसले अपने रूम में आती है तो फिर से अपने पती का यानि की जॉन का फोटो देखती है इस फोटो को देखकर अब वो फ्रेम कर लेती है इस वर्ल में अब उसका अपना कोई भी नहीं है जॉन जो है यह अंजाना है फिर भी उसका पती है इसका ही उसे सहारा है इसलिए उसका फोटो फ्रेम कर लेती है और हमेशा यह देखती रहती है उसके लिए और एक लेटर इसने लिखा होता है सिसिलिया जब गाव में थी और ये वाशिंग का काम कर रही थी तो जॉन का फ्रेंड भी उसे मिला था सिसिलिया उसे थैंक्यू बोली थी और उसने कहा था कि जॉन को तुम थैंक्यू कहे दो जॉन के फ्रेंड ने उसे कहा था कि जॉन भी तुम्हें बहुत ही मिस करता है, यह सुनकर उसे बहुत ही अच्छा लगा था, जॉन के फ्रेंड ने सिसिलिया को कहा था कि बीच पर चल कर हम कुछ शूट करेंगे, इसके लिए भी सिसिलिया रेडी हो जाती है, नेक्स दिन में सिसिलिया हम एक सूपर शॉप में दिखाई गई है यह आकर वो टूथप्रेश खरिती है इस बार वो दो टूथप्रेश लेती है उसे लगता है वो जॉन से कभी ना कभी तो मिलेगी ही इसी वज़े से यह दो टूथप्रेश उसने लिए होते है उसे खरित कर बहुत ही रोमेंटिक और अच्छा मेसूस होता है नेक्स दिन जब वो कपड़े प्रेस कर रही होती है तो उसके मूझ से बहुत ज़ादा खुनाने लग जाता है उसे बहुत ही तकलिफ होती है और आद में भी हो सो नहीं पाती अब नेक सिन में हमें दिखता है कि जॉन सिसिलिया के टाउन में आ चुका है यहां बहुत सारा बर्फ जमा हुआ हो देखता है उसका जो फ्रीडम है इसके बहुत ही कम दिन अब बचे हुए है तो इस बर्फ पे वो नाच्टे लगता है अब जॉन उसका फ्रेंड पुली स्टेशन आते है पुली स्टेशन आने के बाद जॉन डर रहा होता है और उसका फ्रेंड उसे करेज देता है उसे अंदर लेकर जाता है सब फॉर्मलिटीज वो कम्प्रिट कर लेते है हमें फिर से सिसिलिया का सीन दिखाए गया है और वो अपने बोस के पास आती है उसे कहती है कि मैं मरने वाली हूँ उसका बोस बहुत स्ट्रिक्ट होता है और खेता है कि तुम अभी भी मेरे पैसे मुझे ओव करती हो वो दर्द में होती है और वो काम नहीं कर पा रही फिर भी वो उसे पैसे के लिए हरास करता है सिसलिया अब दर्द में है फिर भी उसे काम करना पड़ेगा जौन का फोटो ही देखती है वो के थी है कि मैं मरने वाली हूँ बहुत स्केरेड हु जॉन के प्रती उसे फेलिंग साने लग गई होती है और फिर उसे मिलना चाती है वो मरने वाली है इसलिए वो जॉन के शेहर में भी आ जाती है जॉन अपने शॉप में होता है उसे बाहर से वो देखती है वो आपने आपको एक बार देख ले थी है कैसे वो दिख रही है वो आज उससे पहली बार मिलने वाली है तभी वो आप पूलिस आ जाती है जॉन ने जो illegal tape sale की थी इसी वज़े से उसे arrest कर लिया जाता है जॉन और सिसिलिया यहां मिलनी पाते हमें फिर से जॉन दिखाई गया है और सिसिलिया को जो memory होता है वहाँ आता है candle जलाता है और बाहर आकर बेट जाता है उसके बाद फिर सिसिलिया की body उसी दिखाई जाती है यह वो देख नहीं पाता और वहाँ रोने लग जाता है उसका friend उसे कहता है कि बस हो गया वाँ acting बहुत यह अच्छी तुम acting कर रहे हो पर John को यह सब सच मुछ में महसुस हो रहा होता है John और उसका friend जब रात में dinner कर रहे होते John कहता है कि कितनी घटिया तुम आदमी हो सिसिलिया मर चुकी है और वो ताव से खा रहा है इसलिए उसे बहुत ही बुरा लग रहा होता है जॉन का फ्रेंड उसे कहता है या अपने आपको क्या दुमने देखा है तुम भी मुझसे जादा गटिया हो जॉन कहता है कि मैं भी तुमारे तरह ही हूँ हम इतने बुरे हैं पर फिर भी हम जी रहे हैं और सिसिलिया कैसे मर गई उसे guilt of survival महसुस हो रही है अब John का काम खतम हो चुका है वहाँ से जाने वाला होता है उसके boss का उसे call आता है John को उसका boss फेसे याद करा दे रहा होता है कि उसे jail में जाना है Cecilia जहां रह रह रही थी वहाँ पर John आ जाता है वहाँ की जो old lady होती है उसे बोलती है अब तुम आये हो वो तुमारा कितना weight कर रही थी तो यह मालूम में नहीं है उसे बहुत डाटती है इस old lady को उनकी जो arrangement थी इसके बारे में नहीं पता है John Cecilia का रूंग देखता है उसकी सब चीज़े देखता है उसका presence वो वहाँ महसुस करता है John जब जारा होता है तो old lady उसे एक letter दे दिती है इस Cecilia ने John के लिए लिखा होता है John फिर C के पास जाता है वहाँ अकेले बेटकर वो letter पढ़ने लग जाता है उसमें लिखा होता है कि अगर तुमें ये letter मिल चुका है तो मैं मर चुकी हूँ आपने मुझे चो kindness दिखाया इसके लिए मैं बहुत ही thankful हूँ जब मैं आपकी picture देखती थी इसे आपसे मुझे pair हो गया मैं बहुत ही अकेली थी और ये बहुत ही difficult था पर जब भी मैं आपकी photo देखती थी आप photo में हमेशा smile करते रहते थे मुझे आपसे एक favor मागना है कि as a wife क्या मैं आपकी wife बन कर मर सकती हूँ जब मैं मरूंगी तो please मुझे देखनी के लिए आपाना उसकी जो last wish है ये John ने fulfill कर दी है उसमें लिखा होता है कि world में उससे भी वो सबसे ज़ादा पैयर करती है John लेटर पड़ता है और बहुत emotional हो जाता है वो रोने लग जाता है John फिर घर पर आ जाता है वो अपने boss के साथ उसकी meeting होती है वो अपने boss को कह देता है कि अब मैं jail नहीं जाना चाता है वो अपने गाउ जाकर अपने life जीना चाता है John फिर अपने घर आ जाता है उसका friend भी उसके साथ होता है John अब जाने वाला है तो उसका friend उसे कहता है कि दो मिनिट यहाँ रुको मैं तुमारे लिए कुछ लाना चाता हूँ John जारा बोर होने लग जाता है तो कुछ movies विगरावो देख ले इसके लिए CDs देखने लग जाता है एक CD पर Sicilia का नाम होता है John को जो friend था उसने Sicilia को कहा था कि बीच पर आओ हम तुमारा कुछ art बनाएंगे यह tape फिर John लगाता है इसकी जो शुरुवात होती है उसमें John का friend उससे बोलता है कि तुम John को मिस करती हो तो John के लिए तुम गाना गाओ इसमें Sicilia गाना गाते होए दिखती है John ने देखकर रोने लग जाता है तभी उसका जो friend होता है वो वापस आ जाता है एक तार उसने लाए होता है John के नेक पर वो बान देता है और John को गला घुटकर वो मार देता है John उसके लास्ट पोलो में Sicilia को देखते देखते ही मर जाता है यही ए मूवी एंड हो जाती है John के बोस को John ने वादा किया था और John का जो बोस था वो बहुत इस्टिक था हमने देखा था कि उसने मूवी के फर्स्ट में ही कहा था कि चीजों को हम ऐसे लूज नहीं छोड़ सकते हमें पुरा काम करना चाहिए और हमें सिचुएशन को हैंडल करना चाहिए वरना हम हमारी पावर लूज कर सकते जॉन को जाने देना ये पावर लूज करने जैसा है तो इसलिए जॉन को वो मार डालता है जॉन और सेसिलिया दोनों बहुत ही अकेले थे ये दोनों कभी भी एक दूसरे से मिलने पाए पर जब इनके लाइफ में एक दूसरे को उन्होंने याद किया तो वो सेम महसूस कर रहे थे जॉन की लाइफ अब बरवाद होने वाली थी उसके पास कोई नहीं था और वो जेल में भी जाने वाला था उसका रिस्पेक कोई नहीं करता था और उसके लाइफ में उसे मज़ा भी नहीं आ रहा था सिसिलिया जो थी उसका कोई नहीं था वो इस दुनिया में अकेली थी ये दोनों बहुत ही जादा अकेले थे एक दुसरे से अगर ये मिल जाते तो इन दोनों का अकेला बंदूर हो जाता ये दोनों सेम फिल करते थे एक दूसरे से ये पैर करने लग गए थे टाइम इनके साइट पर नहीं था जॉन का एक ही ड्रीम था कि वो अपने गाओं में जा सके और वो आप फिशिंग कर सके जब सिसिलिया का लेटर वो पढ़ रहा था वो सी के बास आया था उसे जो सब चीज़े पैर है वो इस लेटर में वो जी रहा था सिसिलिया कभी फ्रीडम नहीं पा सकी जॉन भी यही फ्रीडम पाना चाता था इसलिए उसके बास को उसने मना कर दिया था पर वो कभी यह फ्रीडम पा नहीं सका उसके लास्ट पलो में सिसिलिया और समुंदर ये दोनों उसके जो पैरी चीज़े थी इन्हें देखते देखते ही हो मर गया इस मुवी में साइलन्स, लोनलिनेस और लॉंगिंग ये बहुत ही ब्यूटिफुल दिखाया गया है अगर आपको ये मुवी अच्छे लगी होगी तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कर दीजे मैं बहुत सारी मुवी लेकर आता रहता हूँ तो प्लीज इस चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजे और बेल नोटिफेशन आइकोन भी दबा दीजे हम फिर से मिलेंगे नई मुवी के साथ तब तक के लिए धैंक्यू और आप अपने आपका खैल रखिये